जय श्रीराधाकृष्ण भगवान जी की, जय श्री गौरी शंकर भगवान जी की, जय श्रावण मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। श्रावण मास के महात्म्य के तेरहवें अध्याय की कथा को आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मनुष्य जीवन क्षण भंगुर है, ना जाने कब मनुष्य की अंतिम सांस निकल जाए। मनुष्य के जीवन का कुछ भी पता नहीं है, इसलिए भगवान ने कहा है कि अपने जीवन के हर क्षण को भगवान के चरणों में लगाना चाहिए। जीवन में जो भी सुख संपत्ति आनंद मिलते हैं वो सब भगवान की कृपा से मिलते हैं। मनुष्य जब भी दुखी होता है, जब भी परेशान होता है, जब भी कोई चिंता उसे सताती है, तो वो कोशिश यही करता है कि मैं अपने दुख को दूर करूं, अपनी चिंताओं को दूर करूं। अगर वो दूर नहीं होती हैं तो वो औरों का सहारा लेता है, लेकिन संसार के सब लोग भी जब खुद ही दुख में पड़े हुए हैं तो वो भी उससे कोई सहारा नहीं दे सकते हैं। तो ऐसी अवस्था में केवल भगवान ही एकमात्र ऐसे सच्चे साथी हैं जो हर समय हमारी सहायता करने के लिए, हमारी चिंताओं को दूर करने के लिए, हमारे दुखों को दूर करने के लिए तैयार रहते हैं। तो उन्हीं भगवान की भक्ति करना हमारा सबसे बड़ा धर्म हो जाता है। तो श्रावण मास में भगवान की कथाओं को सुनना भी एक बहुत बड़ा धर्म कहा गया है, क्योंकि भगवान शिव के इस प्रिय श्रावण मास में जो इन कथाओं को सुन लेता है, भगवान शिव की उसे कृपा मिल जाती है। तो तेरहवें अध्याय की कथा इस प्रकार है। सनत कुमार जी भगवान शिव से कहने लगे हैं कि हे भगवान, किस व्रत के करने से अतुल सौभाग्य होता है तथा प्राणी पुत्र, पौत्र, धन और ऐश्वर्य प्राप्त करके सुखों को भोगता है। हे प्रभु, मुझे उन व्रतों में उत्तम व्रत को बताइए। ये सुनकर भगवान शिव शंकर जी महाराज सनत कुमार जी से कहने लगे हैं कि हे सनत कुमार जी, त्रिलोकी में प्रसिद्ध दुर्गा गणपति नाम का व्रत है। इसे भगवती पार्वती ने श्रद्धा से किया था। श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की पवित्र चतुर्थी के दिन सब पापों को नष्ट करने वाले इस व्रत को करना चाहिए। चतुर्थी के रोज एक दंत गज के तुल्य मुख वाले गणेश की प्रतिमा का निर्माण करा सिंहासन पर उन्हें स्थापित करे। उस सिंहासन में दुर्वा बिछाकर तांबे के कलश पर स्थापित करे। लाल वस्त्र बिछाकर सर्वतोभद्र मंडल का निर्माण कर उस पर कलश स्थापित करें। लाल पुष्प तथा पांच पत्रों से पूजा करें। अपामार्ग, शमी, दुर्वा, तुलसी, बिल्वपत्र, ऋतुकाल में होने वाले अन्य सुगंधित फूलों से नाना प्रकार के फल आदि का नैवेद्य रख सोलह उपचार से गणेश जी का पूजन करें। ये प्रार्थना करें कि इस निर्मित प्रतिमा में विघ्नेश का आवाहन करता हूँ, यहाँ कृपा निधि आने की कृपा करें। हे उमासुत, हे विश्वव्यापिन, हे सनातन, आपको नमस्कार है।
मेरे विघ्न की राशि को नाश करें। हे सुरपुंगव, स्नान के लिए सब तीर्थों का जल आपके लिए लाया हूँ, ऐसे जल को आप स्वीकार करें। सिंदूर केसर से रंगीन आपके लिए ये दो वस्त्र दिए हैं। हे भगवान, आप इसे स्वीकार करें। आपको नमस्कार है। लंबोदर देव, इस चंदन को आप स्वीकार करें। हे सुरश्रेष्ठ, लाल चंदन चर्चित मैंने भक्ति भावना से इन अक्षतों को चढ़ाया है। हे सुरश्रेष्ठ, इसे आप स्वीकार करें, मेरे ऊपर प्रसन्न होइए। लोगों के अनुग्रह के लिए तथा दानवों के वधार्थ स्कंद गुरु यह आपका अवतार है। हे भगवान, प्रसन्नता पूर्वक इस धूप को आप स्वीकार करें। गणा नाम त्वा इस वैदिक मंत्र से लड्डू आदि तथा चतुर्विध अन्नों को और खीर लड्डू आदि नैवेद्य, कपूर तथा इलायची युक्त पान आदर से मुख में रखने के लिए दे रहा हूँ। हे गौरीपुत्र, हे गजानन, मेरा यह व्रत आपके प्रसाद से परिपूर्ण हो। इस तरह अपने विभव के विस्तार के अनुकूल विघ्नेश की पूजा कर सामग्री के सहित आचार्य के लिए गणाध्यक्ष की यह प्रार्थना करें। हे भगवान, आपकी वाणी से मेरा यह व्रत पूर्ण हो। जो प्राणी ऐसे पांच वर्ष तक व्रत करके उद्यापन करता है, वह अपने मन चाहे सब पदार्थों को प्राप्त कर लेता है और जीवन के अंत समय में भगवान शिव के पद को प्राप्त करता है, भगवान शिव के लोक को प्राप्त करता है। वह इस व्रत को तीन वर्ष तक करे तो सब सिद्धियों को प्राप्त कर लेता है। हे सनत कुमार जी, मैंने यह गुप्त दुर्गा गणपति व्रत आपसे कहा। यह व्रतों में उत्तम व्रत है। इसे सुख की इच्छा वाले मनुष्यों को अवश्य करना चाहिए। तो यहीं पर श्रावण मास महात्म्य के अध्याय तेरह की कथा का विश्राम होता है। अगले अध्याय में आप आगे की कथा को सुन पाएंगे। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube channel की ओर से इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री गौरी शंकर जी की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री गौरी शंकर जी भगवान की, जय श्रावण मास महात्म्य की। ओम नमः शिवाय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।